दो बार के विधायक लखन देवांगन जो की कोर्बा से जीत कर यहाँ पर पहुंचे है बीज़ोपी के टिकेट से सरकार में एक बड़ी जिम्यदारी बतौर मंत्रियों ने मिली है बहुत बहुत बढ़ाई आपको मंत्री पर धन्यवाद लखन जी बड़ी प्रात्मिक्ता क्या होगी आपकी अब हमारी प्रात्मिक्ता रहेगा 36 गड़ परदेश के समगर विकास हो और हमारे देश के माननी परधान मंत्री नरेन मोदी जी ने देश वासियों के लिए जल कल्यार कारी यह उजना चला रहे हैं उसे जनाओं के एकक बेक्ती को लाब मिले इसके लिए पूरा फोकस रहेगा और हमारे भारती जनता पार्टी ने भी गोशना पत्र जारी किया था मोदी गारेंटी वो मोदी गारिंटी एकक गोशना को हम लोग धरातल पर उतारेगे एकक बिंदू पर काम करेंगे और एकक बेक्ति को उसका लाब मिले इसके लिए हमारा फोकस रहेगा पार्शार से लेकर यहां तक का एक बड़ा सफर कटगोरा से आप इधायक रहे कोरबा नगरनिगा में महापाओर भी रहे कोरबा सेजबारा मंत्री जो थे जैसिंग अगरवाल उन्हें हराकर एक बड़ी जीत आपने दर्ज की थी प्रात्मिकताओं की तो बात आपने कर दी फिलाल बड़ा सवाल जो यह है कि आपको उम्मीद थी कि कैबिनेट का हिस्सा बनाये जाएगा या प्रत्याशी तिये चौकाने वाला निर्ण बीजेपी का लगा देखे मैंने भारती जनतापाटी के अपने वरिष नेतागणो को कभी भी मेरे कोई पद्दो करके निमेदन नहीं किया है मुझे भारती जनता पार्टी ने पारसत का भी टिकिर दिया, महापरु का भी टिकिर दिया, दो बार से विधायक का टिकिर दिया, तिस्रा बार फिर से विधायक का संसदी सचु बनाया और उसी तरह से भारती जनता पाटी में भी संगठन में काम करने का उसर प्रदेश को उपा धहक्ष भी बनाया, प्रदेश में मंत्री भी बनाया, कारिस Amittis मीं तिन-तिन बार था और जीला संगठन में कई पदों पर रहकर अपने करतबियों का निर्वान किया